हाय फ्रेंड, welcome, आप सभी का स्वागत है बिहार सरकार की न्यू भर्ती में। हिंदुस्तान सिपाही भर्ती एक सप्ताह में मांगा रोस्टर, अड़तालीस हजार पदों पर भर्ती प्रक्रिया तेज करने का निर्णय, अपर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में हुई बैठक। जैसे कि आप सभी को पता है, पटना हिंदुस्तान ब्यूरो पुलिस महकमे में बहाली की प्रक्रिया तेज होगी। गृह विभाग के मुख्य अपर सचिव चैतन्य प्रसाद की अध्यक्षता में हुई समीक्षा बैठक में यह निर्णय लिया गया। पुलिस मुख्यालय को एक सप्ताह में रोस्टर के अंतर्गत आपको गृह विभाग को भेजने का आदेश दिया गया, जिसमें बहाली प्रक्रिया तेजी से शुरू की जा सके। डायल 112 परियोजना के पहले चरण में 7,808 और दूसरे चरण में उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी सिपाहियों समेत अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस सिपाही की बहाली के लिए रोस्टर तैयार करने की कहा गया, ताकि 31 मार्च तक इससे जुड़े सभी पहलुओं की समीक्षा करने करके इसे आरक्षी चयन पार्षद के उपलब्धता करा दिया जाए। इसके बाद चयन पार्षद बहाली की प्रक्रिया जल्द शुरू कर देगी। गौरतलब है कि महिलाओं की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए डायल 112 की संख्या को सुदृढ़ करने के लिए इतनी बड़ी संख्या में बहाली की जा रही है। साथ ही राज्य में प्रति एक लाख की जनसंख्या पर 115-120 पुलिस बल का अनुपात है, जिसे बढ़ाकर एक सौ पैंसठ और 170 करने का लक्ष्य है। जितने भी फ्रेंड को यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर फ्रेंड आप इसे अधिक से अधिक शेयर और लाइक करेंगे। इसी तरह के नए नए वीडियो मैं आप तक वैकेंसी से संबंधित लाने का प्रयास करूंगा। अगर अच्छा लगा वीडियो तो शेयर करें, लाइक करें। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।